हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKH SAMRIDHI UPAY में आपका स्वागत है। जैसा कि यहाँ मैंने मिट्टी ले ली है और मिट्टी का डो कैसे तैयार करेंगे हम, अगर हमें या तो शिवलिंग बनाना है या गणेश जी की eco-friendly प्रतिमा बनानी है तो। तो जैसे मैंने मिट्टी ले ली है, मिट्टी मैंने ऐसी ली है, येलो कलर की है, इसके अंदर रेतीला बिल्कुल भी पदार्थ नहीं है। क्योंकि क्या होता है, मैं पिछली बार शिवलिंग बनाने के लिए रेतीली मिट्टी ले आई थी, उससे सही नहीं बना था मेरा शिवलिंग। तो अब की बार मैं अच्छी अच्छी मिट्टी है पीले रंग की, आ, कोई सी भी कहीं भी मिल जाती है ये मिट्टी आपको, ऐसी नहीं है कि कहीं नहीं मिलेगी, वो ले आई मिट्टी आप। और इस मिट्टी को मैं छान रही हूँ, अच्छी तरह से छान रही है आपको, क्योंकि इसके अंदर जो वो होते हैं कि किंकड़ या मोटे-मोटे जो कण होते हैं वो सारे अलग हो जाने चाहिए, क्योंकि अगर हम ऐसे ही रख देंगे इस मिट्टी को तो बिल्कुल अच्छा नहीं बनेगा। इस तरह से मैं मिट्टी छानूंगी और थोड़ी-थोड़ी लेके छानी है। अगर आपके पास बड़ी चलनी है तो एक साथ ही छन जाएगी, क्योंकि मेरे पास स्टील की छलनी अवेलेबल नहीं थी, नहीं तो मैं जो चावल वाली चलनी होती है उसी से छान लेती। इस तरह से होना चाहिए पतला, ये बिल्कुल भी कंकड़ नहीं होने चाहिए। अगर ये कंकड़ हाथ से टूट जाते हैं तो तोड़ लीजिए और इसे अच्छी तरह से आपको छानना है, बिल्कुल भी एक भी कण इसमें मोटा ना जावे। तो आप एक अखबार बिछा के इस तरह से आप धीरे-धीरे इसे छान कर इकट्ठा कर सकती है। जितनी आपको मट्टी चाहिए, जितने बड़े आपको बनाने हैं उस हिसाब से आप मट्टी ले लीजिए, क्योंकि मैं छोटे ही गणपत रखती हूँ और छोटे गणपत रखने से थोड़ा सा ये होता है मुझे कि फ़ायदा रहता है, बच्चे जो हाथ नहीं लगाते, ज़्यादा परेशान नहीं करते हैं, और जगह भी मेरे हिसाब से कम रहती है हमारे घर में, तो मैं छोटे ही बनाती हूँ। जैसे आपको ठीक लगे, अगर आप बड़े बनाने हैं तो आप ज़्यादा मट्टी ले आइए और मट्टी को अपने हिसाब से अच्छी तरह से जितनी चाहिए आपको छान लीजिए। छानने में ध्यान रखना है कि ये जरा सा सा भी कण ना जावे। और इस तरह से मैं थोड़ी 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 मट्टी लेती रहूँगी और उसे छानती रहूँगी। तो आपको यही ध्यान रखना है कि जैसे मैंने बताया मोटा नहीं जाना चाहिए। जैसे मोटे बहुत से बाहर से मट्टी ले आते हैं हम, जैसे ये मोटा डला है बिल्कुल भी नहीं डालना है इस मोटे डले को। बाहर से मट्टी ले आते हैं ना, तो बाहर से मट्टी में क्या होता है, ये मोटे मोटे डले आ ही जाते हैं। अगर हम डायरेक्ट भिगो देंगे, मोटे डले नहीं डालने हैं, जैसे मैंने बताया। और जैसे हम ले आते हैं मोटे मोटे डले इसके अंदर आ जाते हैं तो मिट्टी सही नहीं बनती है। हमेशा मिट्टी जब भी आप बनाएं छान कर ही बनाएं, तभी आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। मिट्टी छानने से इसके क्या होते हैं, जो मोटे मोटे कण हैं बिल्कुल सही हो जाएंगे। और ये आप अखबार बिछा लीजिए जिससे सारे में ना फैले, क्योंकि क्या होता है कि जरा सा पानी या इधर उधर चीज़ें लगते ही सारी मिट्टी बह जाती है, ख़राब हो जाती है। तो आपको ध्यान रखना है पानी इस टाइम बिल्कुल ना जाए, क्योंकि है ना अगर पानी जरा सा सभी इसके अंदर लग गया ना तो मोटे मोटे डंडल अभी सी इसमें बनने शुरू हो जाएंगे। फिर मैं बताऊंगी कि किस तरह से आप डाल सकते हैं। इस तरह से मैं बहुत देर से करती रही, जितनी मुझे मिट्टी चाहिए थी उसके हिसाब से मैंने इतनी ले ली थी। और इसको छानने के बाद आपको बस यही करना है, एक बाल्टी पानी तैयार रखना है। उस बाल्टी को पानी तैयार रखना है, उसमें ये मिट्टी हम डालेंगे। क्योंकि क्या होता है, मिट्टी अगर हम छानेंगे नहीं तो वो डंड जो होते हैं मोटे मोटे डंठल या जो पत्थर आसपास पड़े होते हैं वो सारे इसके अंदर गिर जाते हैं। तो आपको बिल्कुल ध्यान रखना है कि मोटे मोटे डंठल इसके अंदर ना गिरें। और मिट्टी का ये होता है, जब हम शिवलिंग बनाते हैं मिट्टी के तो उसमें पवित्रता का ध्यान रखा जाता है। तो मैंने दूसरी मैं इसके साथ ही एक और वीडियो डालूंगी मैं अपनी शिवलिंग कैसे ये तैयार करना है, जैसे गणपति आ रहा है अब तो गणेश जी का कैसे तैयार करना है, मैं इसकी वीडियो भी अपने चैनल पे ही डालूंगी साथ में ही। और शिवलिंग भी डालूंगी। शिवलिंग मैंने पहले भी डाला था अपनी वीडियो में कि शिवलिंग किस तरह से हमें तैयार करना है, क्योंकि जो मूर्तियां होती हैं वो हम बाहर से लेके आते हैं, वो हम इधर उधर विसर्जन कर देते हैं, तो उससे क्या होता है कि ख़राब हो जाती हैं वो मूर्तियां हमारी, ख़राब हो जाती है और है ना वो हमारे को पाप भी चढ़ता है। तो इसी पाप से बचने के लिए हमें ध्यान रखना है कि हमें इसी तरह की मूर्ति अपने घर में स्थापित करनी चाहिए। और ये स्थापित करने से हमारा ये होता है, भगवान जो होते हैं वो हमारे विसर्जन जैसे हम करते हैं पानी के अंदर, आप विसर्जन करिए आराम से, और विसर्जन करने के बाद जो मट्टी हो जाती है और उस मट्टी को आप अपने गमले में डाल सकते हैं। लेकिन तुलसा जी के गमले में नहीं डालना, क्योंकि कहते हैं ना गणेश जी का तो वैर रहता है तुलसा जी से, तो आपको वो तुलसा जी में नहीं डालनी है। इस तरह से देखो मैंने सारी छान ली है मिट्टी जितनी मुझे चाहिए थी, और मैं फिर ये पानी मैंने भर के रख लिया है और बाल्टी के अंदर मैं ये डायरेक्ट डाल दूंगी पानी के अंदर। ये पानी मैंने लिया था बाल्टी में, साफ पानी अपना, क्योंकि स्वच्छ, हमें स्वच्छता का भी ध्यान रखना है, क्योंकि हम इससे मूर्ति बनाने जा रहे हैं भगवान की। तो साफ पानी लीजिए आप अच्छी तरह और उसको सारी मिट्टी को इस तरह से आपको डाल देना है। जो ऊपर गंदगी आएगी वो आप चाहे ऐसी छोड़ दीजिए, चाहे आप चलनी से निकाल दीजिए, वो आपकी वो है इच्छा, क्योंकि ये तो अगर ऊपर जो गंदगी आ जाती है वो सारी बह जाती है। जब हम सारा पानी, जब ये मिट्टी नीचे बैठ जाएगी, थोड़े समय के लिए हम रख देंगे, जब ये मिट्टी नीचे बैठ जाएगी तो ये सारी गंदगी ऊपर आ जाती है। तो जब हम पानी निकालते हैं तो ये सारी गंदगी निकल जाती है। इसका विशेष ध्यान रखना। अब मैंने ये मिट्टी डाल दी है। अब
Twenty minutes later.
अब ये दो बीस मिनट बाद पानी मतलब बैठ गई है मट्टी, बैठ गई है मट्टी। अब मैं इसका सारा पानी नितार दूंगी। और वैसे तो मैंने ये थैला लिया था, मैंने सोचा था कि थैला ले लूं क्योंकि ये थैला रखा था। मेरे जो थैले आते थे पहले जिसमें मैं करती थी वो बारीक ज़्यादा रहते थे, तो उसमें पानी आराम से निकल जाता था। अब मैंने ये वाला जो मैं दिखाऊंगी इसका सारा पानी इस तरह से निकालिए जो मट्टी ना गिरे। आपको ध्यान करके निकालना है पानी, मट्टी ना बहे, क्योंकि मट्टी साथ में आ जाती है। ये देखिए थोड़ा सा पानी इस तरह से रह गया, थोड़ा थोड़ा करके जितना निकले निकालिए। जैसे लग रहा है आपको कि मट्टी आने वाली है, मट्टी बह जाएगी हमारी सारी, तो आप डायरेक्ट जैसे कि किसी भी कपड़े में डालेंगी तो उसमें पानी अलग हो जाएगा और मट्टी हमारी उसी के अंदर रह जाएगी। अब मट्टी आने लगी, अब मैं नहीं डालूंगी इसे बाहर। तो इस तरह से देखो मट्टी नीचे बैठ गई, बिल्कुल पतला पेस्ट तैयार हो गया है। अब मैं जैसे उसके अंदर डालूंगी बाल्टी के अंदर, जैसे कि इसके अंदर थैला ले लिया मैंने, अब ये थैले के अंदर डाल दूंगी मैं सारी की सारी। तो ये मेरा है ना थोड़ा सा ये हुआ था थैला लेने के टाइम पर, ये मैंने थोड़ा मोटा, पतले थैले आते थे, अब ये थोड़ा मोटा थैला था, इसमें पानी नहीं निकल पा रहा था, तो इसमें मुझे दो टू डेज लग गए थे। लेकिन फिर मैंने जल्दी है ये थोड़ा सा बह गया, थोड़ा सा वो था ना, दो जने होते तो थोड़ा सा पकड़ लेते, तो एक जना और अवेलेबल रखना आप अपने साथ कि ये इस तरह से जैसे मेरे साथ हुआ ऐसा ना हो। अब ये मैंने सारी मिट्टी लेकर इधर आपको ऐसे करके हैंग कर देना है। आपको मैंने एक बड़ा हैंकी लिया था उसका कॉटन का, उसके अंदर फिर बाद में इसको पलटा था क्योंकि इसमें से पानी
The next day.
नहीं चुभ रहा था, पानी चुभ रहा था, तो इस तरह से मैंने हैंकी में कर दिया था क्योंकि वो पानी नहीं निकल रहा था, इसकी वजह से मैंने इसको हैंकी में करके टांग दिया था। अब ये हैंकी में टांगने के बाद, क्योंकि बारिश का मौसम था, मुझे टू डेज़ रखना पड़ा था, लेकिन एक डेज़ में अपनी अच्छी तरह से हो जाता है। देखो इस तरह से ये मिट्टी तैयार हो गई, इस तरह से हमारा डो तैयार हो गया। इससे बहुत ही अच्छा बनता है, आप एक बार बना कर देखोगे ना, इतना बढ़िया बनता है, आप देखते ही रह जाओगे। तो मैं अपनी हर चीज़ की इस तरह से हो गया, इसके अंदर मैं और भी सामान मिक्स करूँगी और सामान मिक्स करके बनाऊंगी, मेरी दूसरी वीडियो में आप देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा।